नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग पालवंश, सेन वंश, कश्मीर के राजवंश, वर्मन वंश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पाल वंश। खलीमपुर ताम्रपत्र अभिलेख से ज्ञात होता है कि 750 ईस्वी में बंगाल की जनता ने अराजकता से त्रस्त होकर स्वयं गोपाल को अपना राजा चुना। गोपाल 750 से 80 ईस्वी पाल वंश का प्रथम शासक था। इस वंश की राजधानी मुंगेर थी। गोपाल बौद्ध धर्म को मानता था। उसने ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की। धर्मपाल, देवपाल, महिपाल एवं नयपाल आदि इस वंश के अन्य प्रमुख शासक थे। पाल वंश में सबसे महान शासक धर्मपाल था। उसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित किया। वह बौद्ध धर्म का अनुयायी था। ओदंतपुरी के प्रसिद्ध बौद्धमठ का निर्माण देवपाल ने कराया। देवपाल ने जावा के शैलेंद्र वंशीय शासक बालपुत्र देव को नालंदा में एक बौद्ध-विहार बनाने के लिए पाँच गाँव दान में दिए। बंगाल में पाल शासकों ने लगभग 400 वर्षों तक राज किया। संध्याकर नंदी इस काल के प्रमुख विद्वान थे। उन्होंने प्रसिद्ध काव्यग्रंथ रामचरित् की रचना की। सेन वंश। सेन वंश का संस्थापक सामंतसेन था। सेनवंशीय राज्य का उदय पाल वंश के पतनावशेषों पर हुआ। सेनवंशीय राज्य की राजधानी नादिया लखनौती थी। इस वंश में विजयसेन, बल्लाल सेन एवं लक्ष्मण सेन आदि प्रमुख शासक हुए। इस वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक विजयसेन था, जो शैव धर्म का अनुयायी था। दान सागर एवं अद्भुत सागर की रचना सेन शासक बल्लाल सेन ने की थी। लक्ष्मण सेन की राज्यसभा जयदेव, गीत गोविंद के रचयिता द्योई, पवनदूत के लेखक हलायुध, ब्राह्मण सर्वस्व के लेखक आदि विभूतियों से सुशोभित होती थी। विजयसेन ने देवपाड़ा में प्रद्युम्नेश्वर मंदिर का निर्माण कराया। सेनवंश भारतीय इतिहास में पहला वंश है जिसने अपने अभिलेख हिंदी भाषा में उत्कीर्ण करवाए। लक्ष्मण सेन इस वंश का अंतिम एवं बंगाल का अंतिम हिंदू शासक था। कश्मीर के राजवंश। कश्मीर पर क्रमानुसार शासन करने वाले वंश थे कारकोट वंश, उत्पल वंश एवं लोहार वंश। कश्मीर में कारकोट वंश की स्थापना सातवीं शताब्दी में दुर्लभवर्धन ने की।
इस वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक ललितादित्य मुक्तापीड था। ललितादित्य ने कश्मीर के प्रसिद्ध मार्तंड मंदिर का निर्माण कराया। कारकोट वंश के पश्चात अवंती वर्मन ने उत्पल वंश की स्थापना की। उसने अवंतीपुर नामक नगर की स्थापना की। कश्मीर में उत्पल वंश के बाद लोहार वंशा की स्थापना संग्राम राज ने की। लोहार वंश का शासक हर्ष एक विद्वान कवि एवं कई भाषाओं का जाता था। प्रसिद्ध कवि कल्हण उसी के दरबार में रहता था। लोहार वंश का अंतिम शासक जयसिंह 1128 ईस्वी 1155 ईस्वी था। कल्हण की राजतरंगिणी में आरंभ से जयसिंह के काल तक का विवरण उल्लिखित है। वर्मन वंश। चौथी शताब्दी के मध्य में कामरूप, असम में वर्मन वंश की स्थापना हुई। इस राज्य की राजधानी प्रागज्योतिषपुर थी। इस वंश को प्रतिष्ठित करने वाला शासक भास्कर वर्मन था। वह हर्षवर्धन का समकालीन था एवं दोनों में मित्रता थी। कालांतर में कामरूप के राज्य को पाल साम्राज्य में मिला लिया गया।